गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज का हमारा nlp के लिए बहुत ही सुंदर टॉपिक है कि जो पिलर है हमारे, जिसमें हम सबसे पहले अपने आप को स्थापित करना है। अपने अंदर अगर चेंज ला पाए तभी हम दूसरों को कह पाएंगे और वो मानेगा कि किस चीज़ में चेंज लाना है, क्या चीज़ अच्छा है और क्या बुरा है। उदाहरण के लिए मैं कहना चाहूँगा, बच्चे आपके ज्ञान से जितना नहीं सीखते जितना वह आपके अंदर किए हुए कार्यों को देखकर सीख लेते हैं। सुनकर वो इतना नहीं सीखते जितना वो देख देख कर सीख लेते हैं। दूसरा आता है पिलर ऑफ nlp में आउटकम। गोल को ध्यान में रखते हुए, लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए, अंत को ध्यान में रखते हुए आप जो भी डिसीजन लेंगे और उस डिसीजन को पूरा करने के लिए जो मार्ग आपने बनाया है उसको एंजॉय करते हुए हमेशा निर्णय लेंगे तो आपके अंदर बहुत बड़ा बदलाव होगा। फिर है रिपोर्ट। आप जिस चीज़ को मानना चाहते हैं तब तक तो माने, उससे पहले जान लें। अगर आपने पहले जान लिया, जो भी आपके क्वेश्चन हैं अपने गुरुओं से पूछ लिए और फिर एक बार शंका हटा दी, पहले जान लिया फिर मान लिया, तो आपके अंदर बहुत बड़ा बदलाव होगा। जैसे मेरे पास एक उदाहरण है, संगत, आदत और गुरु। संगत अच्छे लोगों की बनाएं। अगर आप अच्छी अर्निंग चाहते हैं, मान लेते हैं कि आप 10 लाख रुपए पर मंथ कमाना चाहते हैं, तो ऐसे दोस्तों का चुनाव करें, ऐसे लोगों के संगत में रहें जो 10 लाख रुपए से ऊपर पर मंथ अभी कमा रहे हैं। उन पांचों का टोटल जोड़ को 5 से भाग करने पर जो आएगा वैसे आप बन जाएंगे। आदत, उन वो जो करते हैं, जो उनकी अच्छी अच्छी आदतें हैं, हर आदमी के अंदर अच्छे और बुरी दोनों होती हैं। जो जो आदतें आपको अच्छी लगती हैं और आपको आपके लक्ष्य की तरफ ले जा रही हैं, वो आदतों को आप बना लें। गुरु, जिस फील्ड में आप जाना चाहते हैं, फील्ड बहुत सारी हो सकती हैं, बचपन से लेकर जहाँ तक आपने स्टडी करी है, हर बार एक नया गुरु ने आपने कुछ ना कुछ सिखाया है। ऐसी अध्यात्म के गुरु भी हो सकते हैं। हमारे nlp के गुरु जो हैं मिस्टर अमरीश शर्मा सर, हमेशा ये कहते हैं कि सुबह जो उठ गया, पहला स्टेप तो उसने कर लिया, वो अच्छी आदतों की तरफ चला गया। जब वो मिरेकल मॉर्निंग में बैठा और क्वेश्चन पूछे और उसी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जो चल रहा है, तो सच मान लो उनके क्वेश्चनों से आपके अंदर तो बदलाव आना है उत्तरों से, और उन क्वेश्चनों के आंसर से सुनने वाले के अंदर भी बदलाव आना है, जिसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मिंग क्लास।
ट्रांसफॉर्मर, आपने कुछ क्वेश्चन पूछे, उसके अंदर आपके अंदर बदलाव आया, किसी ने कोई क्वेश्चन पूछा, उसके उत्तर से आपके अंदर भी बदलाव आया और सच्चित आनंद की तरफ हम बढ़ जाते हैं। हर आदमी जो भी काम करता है, जो संगत है या किसी एक व्यक्ति को आप अपने थॉट्स को ज़रूर बताएं जो आपने दिन में किया है। हो सकता है रोज़, हो सकता है हफ्ते में, हो सकता है पंद्रह दिन में, महीने में, तीन महीने में। आप उस सभी कार्यों के किए हुए फीडबैक को ज़रूर औरों से लें कि जो जिस तरफ मैं जिस तरीके से जो मैं काम कर रहा हूँ वो सही समय पे हुआ था क्या, वो सही ढंग से हुआ था क्या, उसमें कोई त्रुटि या कोई सुझाव आपका तो नहीं है। ऐसा करने से आप जल्दी अपने लक्ष्य की तरफ पहुंच जाते हैं। अब जो सुझाव मिला, कई बार लोग उसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते। आप अपने अंदर nlp का ये जो गुण है फ्लेक्सिबिलिटी, आप अपने अंदर हमेशा बदलाव लाएं, क्योंकि कड़वा सच यही है, अपने को बदलना बहुत आसान है, दूसरों के बदलने के से भी आसान है। अपने को बदलना आसान है दूसरों को बदलने से। तो अपने अंदर जितना काम आप कर पाएंगे, आप उतनी जल्दी आप अपने लक्ष्य को जल्दी पा लेंगे। फिर है कुछ बिलीव, जो भी बिलीव आपने खुद धारण कर रखे हैं, क्या वो यूनिवर्सल ट्रुथ है? पहले सबसे पहले ये जानें। जो भी आपके पास्ट एक्सपीरियंस से बिलीव है, जो आपने अपने अनुभव में खुद ही सीख लिया है, वो क्या यूनिवर्सल ट्रुथ है? अगर नहीं है तो ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि जो भी आपका बिलीव है वो सबके लिए समान कार्य नहीं करता। क्या वो आपको आपके लक्ष्य की तरफ ले जा रहा है? चेक कीजिए, और नहीं ले जा रहा तो उसको चेंज करना होगा। मैं यहीं पर अपनी बातों को कहते हुए, चेंज क्या है, what you are want to change, आप क्या चाहते हैं चेंज? फीलिंग को, बिहेवियर्स को और सच पूछो रिजल्ट्स को। अगर आप अपने दिल से पूछें कि वो सब चीज़ आप अपने चेंज चाहते हैं लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो आपने खुद ही बनाया था, तो सबसे पहले अपने बिलीव्स को चेक करें। बिलीव्स हमेशा हमें आगे बढ़ा सकते हैं अगर आप अपने विचार, सबसे पहले आपके विचार अगर सही हो गए तो आपके शब्द बिल्कुल सही निकलेंगे, और शब्द से ही दुनिया बनती है। पूरा संसार शब्दों से बना हुआ है। उस शब्दों के बोलने से जो कर्म बनेगा, जो एक्शन आप लेंगे, जो आदत आप बना लेंगे, उसका जो प्रतिफल है हम सब के लिए बहुत अच्छा होगा। उन सब चीज़ों को बदलाव करने के लिए आज मैं टॉपिक लेना चाहता हूँ बिलीव्स। बिलीव्स आपको हमेशा आगे बढ़ाने में मदद करते हैं।
और मदद, मैं एक बार और चीज जोड़ना चाहता हूं। जब आपके बिलीव्स आपको देते क्या है, क्यों बदलना है, आपको आगे बढ़ने में मदद करता है। जो आपके खुद के बनाए हुए बिलीव है, Selfbelive जो आपने खुद ही बनाए थे, उनको बढ़ने के लिए वो आपको अनस्टॉपेबल बना देता है। स्टेप्शन लाएं, शांति लाएं, आपके कॉन्फिडेंस को वो बढ़ाता है, आपके अबेंडेंस को बढ़ाता है और लाइफ को स्मूथ बना देता है, बेटर बना देता है, अच्छा बना देता है। मैं कह सकता हूं कि ये जो पांच बिलीव है, अगर इन पांच बिलीव को आप अपने जीवन में मान लें कि आपको वो सच लगे या झूठ लगे, मान लें कि वो सच है। लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है, जो भी आपके साथ घटित हो रहा है, वो आपकी भलाई के लिए हो रहा है, आपके फेवर में हो रहा है। जो कुछ भी हो रहा है वो अच्छा हो रहा है तो अच्छा हो ही रहा है, ये तो आप बिलीव कर ही रहे हैं, अच्छा है मेरे लिए। पर अगर अच्छा नहीं भी हो रहा है तो आज अच्छा नहीं है, पर आने वाले कल के लिए वो जो काम आज हो रहा है वो अच्छा ही हो रहा है। इसमें भगवान की मर्जी है, ये मान लें आप। आपको वो मानना आपको अनस्टॉपेबल बना देगा, आपके अंदर एक नई ऊर्जा पैदा कर देगा। और दूसरा मैं कहना चाहूँगा कि दुनिया में आपके लिए अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटी है। इतनी अपॉर्चुनिटी है कि आपको हो सकता है अभी ना दिख रही हो, पर जो दिख रहा है, जो करना है, उसको फटाफट करके एक्शन में ले आए। माइंड से पूछ लो जो चाहिए वो कैसे मिलेगा, कैसे मिलेगा। फोकस करें रास्ते पे, लक्ष्य पे, उस पर नहीं जो कि मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं करना चाहता, नहीं के वर्ड को हटा दें, कैसे कर सकता हूं और अभी एक्शन लेना चालू करें। और कई बार तो मैं ये भी कह सकता हूं, आपके द्वारा लिए हुए कोई भी एक्शन अगर आपको आगे चलकर लगता है गलत हो गया है, तो एक और आप एक्शन लें और फास्ट लें, क्योंकि अब जो दुनिया है ये फास्ट एक्शन की। अगर मैं एक उदाहरण से आपको समझाऊं कि आप जहां भी बैठे हैं, जिधर भी हैं, वहां के चारों तरफ नज़र घुमाएं और आप ये देखें कि कितनी चीज़ों पे ब्लैक कलर है, मतलब काला रंग कहाँ कहाँ पर है। हाँ, चारों तरफ घुमाएं और आंख बंद कर दें और बताएं येलो कलर कितनी बार आपने कहाँ कहाँ देखा है।
तो आपका माइंड कहेगा कि ये वाली कमांड तो आपने पहले दी ही नहीं थी, तो आप अपने आप को दोबारा कमांड दें, ऐसा आपका ब्रेन बताए। यानी कि येलो ढूंढने के लिए दोबारा आपको काम करना होगा। तो जिस लक्ष्य की तरफ आप ध्यान को ले जाएंगे वो आपका ब्रेन आपको ज़रूर बताता है, वो मार्ग आपको ज़रूर बताता है। बेशक से आप अपने ही माइंड से पूछ लें कि ये वाला लक्ष्य प्राप्त करने के लिए मुझे क्या-क्या करना है, बताएगा। लगातार अपने ब्रेन को, अपने आप को समय दें, ब्रेन आपको बताएगा कि क्या करना है। तीसरा बिलीव है कि मेरे आसपास लोग बहुत अच्छे हैं, पर सब लोग क्या कहते हैं, अरे दुनिया बहुत खराब है, दुनिया लुटेरों की है। ये वाला बिलीव बंद कर आप ये कहें कि आसपास सब लोग अच्छे हैं, बुराई कम है, अच्छाई बहुत है, इस दुनिया में अच्छे लोग बहुत हैं। और सच पूछो, अगर आप खुद ही ध्यान देंगे आसपास 10 से 20 लोगों को ध्यान से आप नोटिस करें कि वो अच्छे ही हैं, बुरे लोग तो 2-3 लोग मिलेंगे, बुराई बहुत कम है, सब जगह अच्छाई दिखेगी। और जो लोग बुरे हैं, अगर उनसे आप बात करके उनको ध्यान से समझेंगे तो सच पूछो उनके अंदर भी अच्छाई है, सत्य चित्त आनंद है, वो आनंद को प्राप्त करना चाहते हैं, उसका मार्ग गलत हो सकता है, पर हर व्यक्ति के आत्मा चाहती है कि वो सच्चित आनंद की तरफ जाए। बिग पर्पस के लिए आप आए हैं। चौथा जो बिलीव आपने मान ही लेना है कि मैं इस दुनिया में आया हूं तो मैं एक बड़े कार्य के लिए आया हूं, बड़े लक्ष्य को मान लें। अगर आपको नहीं भी पता तो एक बड़ा लक्ष्य बना लें, वो सेल्फ फैमिली के लिए से उठकर हो, ऊपर हो, समाज के लिए बहुत बड़ा कार्य होना चाहिए, जिसके वजह से आपके अंदर अनस्टॉपेबल एक नई ऊर्जा आपके अंदर आएगी और आपकी स्पीड को बहुत बढ़ा देगी। इन सभी चीज़ों को, बिलीव को लाने से आपके अंदर एक चमत्कारी प्रभाव पड़ेगा। ये अपने जीवन में लाएं, अपने बिलीव पर काम करें।
पांचवा बिलीफ जो हमारे अंदर आना चाहिए वो है एवरीथिंग अफेक्ट्स एवरीथिंग। जो कुछ भी हम कर रहे हैं उससे इफ़ेक्ट किसी और को भी हो रहा है। उदाहरण है, अगर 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 हम पेड़ को काट रहे हैं, हो सकता है लालच हमारा हो, हमें लकड़ी चाहिए, हमें उससे कुछ शेल्टर बनाना है, घर बनाना है। पर जहाँ अगर जंगलों में हमारे आसपास अगर पेड़ नहीं हैं तो वहाँ बारिश का होना बहुत कम हो जाता है। क्योंकि मैं फरीदाबाद शहर में रहता हूँ, मैं देख रहा हूँ कि मेरे पास में पहाड़ी है धौला, उन पहाड़ियों में बहुत वृक्ष हैं और वहाँ बारिश बहुत होती है। और फरीदाबाद में दो टोल लगते हैं। मेरे से पाँच किलोमीटर आगे दिल्ली का टोल लगता है, बॉर्डर लगता है दिल्ली का, और मेरे घर से बारह किलोमीटर आगे यूपी का टोल लगता है। मेरे पिताजी अक्सर कहते थे, ये दोनों ही बॉर्डर हमारी बारिश को रोक लेते हैं, या तो दिल्ली में रुक जाती है या पहाड़ रोक लेते हैं, या हवाएँ बदल जाती हैं पहाड़ों के रुख से। उन रुखों को बदलने के लिए बिलीव करना होगा जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ। एक और उदाहरण से समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर आपको लगता है किसी व्यक्ति ने एक सेब खाया, हो सकता है उसने हेल्थ के लिए खाया हो, सिर्फ उसकी हेल्थ में फ़र्क नहीं पड़ रहा है, उसके रिलेशनशिप में भी फ़र्क पड़ रहा है, वेल्थ में भी फ़र्क पड़ रहा है, उसकी सोच को भी बदल रहा है। हर सेल में जाकर वो ऊर्जा दे रहा है, हर जगह ऊर्जा दे रहा है, अपने अंदर भी और बाहर जो समाज है उसने सेब खाया, अगर भूखे पेट कुछ वो बोलता, हो सकता है उसकी वाणी में वो शक्ति ना होती जिससे वो बातों को समझा सके। यानी कि ये पांचों बिलीव जाने अनजाने अगर आप यकीन कर लेते हैं कि ये आपके साथ काम करेगा, पॉजिटिव फॉर्म में कर लेते हैं। अगर यकीन को बढ़ाना है तो आपको पॉजिटिव रेफरेंस देने होंगे। आपको खुद ही जिस यकीन को यकीन में, पक्का यकीन में बदलना है तो आपको रेफरेंस देने होंगे। और अगर वो नेगेटिव बिलीव है तो आपको अपने से ही क्वेश्चन करना होगा जो आप सोचते हो क्या सभी के साथ वैसा ही होता है, यूनिवर्सल ट्रुथ है? नहीं तो आपका मन ही क्वेश्चन पूछकर, जैसे हर व्यक्ति कहते हैं कि मैं दुखी हूँ, क्या हर वक्त दुखी रहते हो, हर पल दुखी रहते हो? ऐसा हो नहीं सकता। कोई तो ऐसा पल होगा जब आप खुश हुए हो, आपको शांति महसूस हुई हो, आपको पीस महसूस हुआ हो, आपको अपनापन महसूस हुआ हो, दूसरों को करुणा को बढ़ाने का मन किया हो, लोगों को दया दिया दिखाया हो, लोगों के लिए सोचा हो, दूसरे के लिए सोचा हो। मैं कह सकता हूँ अपने यकीन को मजबूत करें, अपने बिलीफ को मजबूत करें, आपके हर चीज़ में बदलाव हो। Thank you.